हेलो जी नमस्कार बिन नाम है शेफर पाल सिंग सो की फाश फूड नेशिन में आपका स्वागत है आपका स्वागत है कि पाश्फूड बड़ी कमाल की चीज है चक्कारेदार होती है और अपना एक अलग अंदाज होता है अब कहीं पे भी स्ट्रीट्स पे चले जाए ना वहां जो खाना मिलता वह इतना मज़िदार होता पूछिए मज़ कई बार तो ऐसे होता कि वेस्टर्न इंफ्लूंस से वह हिंदुस्टानी खाना बनाना शुरू कर देते हैं और यह इतना मज़िदार होता है कि लोग फिर सोचते कि आरे यह एक्चुल ओरिजिनल को छोड़ो खाना ऐसे होना चाहिए पाश्फूड का मज़ा यह है और आज मैं आपको बनाने सिखा रहा हूं खाकरा नाचोस तो ख है चुछ-Óर करके यूज़ कर सकते हैं यह राजमा मेरे पास उपले होएं इनका शुपन ळे ले लेते यह यह राजमा ना ओर एक फोक से इनको मैश कर लेते हैं ठीका जी यह लेजिए बड़िया मैश कर लिया अब इसमें मसाले डाल लेते हैं थोड़े से थोड़ी सी लाल मेर्च पाउडर आदा छोटा चमच अगर आपने देड़ का प्राजमा लिया है तो आदा छोटा चमच लाल कर Пाउडर थोड़ाँ सा गरम मसाला तो ये करमसाला डाल दिया, अब ये भी है कि mixed herbs भी डाल लेते हैं, थोड़ा सा western flavor, थोड़ा सा chili flakes भी डाल लेते हैं, थोड़ा सा नमक डालिए और मेरा नमक है बड़ा आला, मैंने राजमा में है डाला, धीरे धीरे डालिए और चटकारे दार बनाने लिए मैं आपको बताओ क्या करना है अपने थोड़ा सा चिली सॉस रेड़ वाला वो डालिए इसमें मजा जाएगा कसम से आप बोलेंगे कि ओरीजिनल गया समझ गया आप बनाना है तो ऐसे ही बनाना है हमने मैं एक और बोल ले देता हूं इसमें बनाएंगे साल्चा साल्चा भी हमारे अंदाज वा टमाड़ो केचप और चिली सॉस रेड़ वाला वो एक बड़ा चम्मच चटका रहा हना ची इसलिए तीन बड़े चम्मच बारी कटा हुआ धनिया हरा वाल ठीक है यह डाल लिया हरी मिर्चें दो चौप की हुई यह लिजिए और इसमें डालिए नमक अपने स्वाद और सह कर लिजिए यह लिजिए मिक्स कर लें तो इसमें तो मज़ेदार चटकारा लग गया अब सालचा भी तयार है सारी चीजें रेडी है प्लेट ले लेते हैं परोशने के लिए और यह जो खाकरा है ना यह बड़ा मज़ेदार चीज अपने आप में यह हिंदुस्तान का जव है नाचो चिप से लिए इस तरह से तोड़ लेते हैं तोड़ा सा बड़ा बड़ा ठीक है जी कि सबसे पहले इसमें डालेंगे यह राजमा मैश किया हुआ राजमा और उसके बाद थोड़ा सा यह साल्सा ठीक है जी यह इसके उपर जैसे आप भेल पूरी वगरा बनाते हैं उसके इसाप से डालते रहें इसके बाद वापस खाकरा वापस राजमा यह लीजिए और अब इस पे साल्सा चटकारेदार यह लीजिए यह हमने बना लिया फाइनली इस पे डालेंगे चीज आहा क्या बाद है और मुंबई के कांदीविली एरिया में जहां यह भज़ेदार चीजें आपको देखने मिलेंगी वहाँ चीज से कोही परेज नहीं है और यह चीज आहा जितनी डालोगे उतना क्या अब यह तयार है इसमें फाइनली यह मैं अपने तरफ से हरा धनिया डाल लेता हूँ अहां स्ट्रीट साइल एक दम पढ़िया खाकरा नाचोस तयार है मैं कह रहा हूँ यह जो चीज बनी है न जो भी विलायत में बनाते होंगे औरीजिनल रेसिपी वह अपनी जगा लेकिन एक बार जिसने यह खाली है न उसके बाद दूसरी जगा नहीं जाएगा फास्ट पूर्ड नेशन में मैं ऐसी चीज़ें आपके लिए लेके आता रहूँगा बस आप देखते रहें